वाहिगुर्ची का खाल साव वाहिगुर्ची की फते मैं तोड़ी होस्ट निलम कोर्थ मैं TV84 दे सारे दशकाना देली स्वाक्त कर दियां प्रोग्राम सच्चो साच्वेच जड़े इस प्रोग्राम में देशामें देशामें चे बैठके देखते हैं सुन रहेने हाग साच दिया वाजनों बलंद करने माले डाक्टर मजी सिंगी रुजाना दी तरह स्टूडी वच मेरना माजूद ने आउना मिलके प्रोग्राम दी शुरुवाद कर देयां जी डार साव वाहिगर्ची का खाल साव वाहिगर्ची की फते जी डार साव तोड़ा निगास वागता है प्रोग्राम सच वसाच वेचे बहुत मेरबानी जी डार साव आज अठारा नवंबर दोजार सोलां पांज मगर नानशाय समद पांसो अठाली दादी है ते डार साव प्रोग्राम दी शुरुवाद करांगे आज दे आएम इशुज ना ते आज दे आएम इशुज केड़े ने ते ओना दी तोड़े विचार की ने सब तो पहला तो अपने दर्शकां तो माफी चांदे हैं कि पिछले दो देन असी सिद्धे तो और ते ना फेस्बुक ते आ सके ना ही जड़े है ओन तो वन जमें सानों मैसेज्ज में मिल देने उना नों एटेंट कर सके जी और जार है क्योंके परसोंदा प्रोग्राम अस इवेंट कीता जाए एक्केमी सदी च उस सिरले एक थले सी जी और एक दिन पहला सी मंगलवार दे प्रोग्राम च उस दे वेरवे दते सन और सानों खुशी है कि जिस लाइन दे उत्ते सी सोच दे सी के ए ब्रीफिंग जानी चाही दी है उनी हुए है और ओर वेल्मिंग रि जड़े डेप्टी सेकरेटरी जैनल हुन दे है फिर अंडर सेकरेटरी जैनल उना दी प्रेजनस दे विच जिस अंदाज दे विच डॉक्टर इक्तार क्रामत चीमा ने सिर्ख नसल कुशी दे कि इस नो प्रेजिंट कीता है हालां कि आज जो मैं इंडियन मीडिया देख रह है मैदूद क्योंकि इनो कैंदेने टू किल दा स्टोरी जी अदर्वाइज ए बहुत वड़ी गाल सी के नंबर तिन परसं जड़ा यून दे विच है ओ यूस कंग्रेशनल कॉकस दे सामने जड़ा है इन दी प्रेजनस आफ स्टाफर्स और दूसरे लोकां दे जड़ा है उ और शॉर्ट्स जड़ेने पिक्चर्स कुछ जड़ियाने दर्शक देख सक देने क्योंकि कल दा प्रोग्राम असी जड़ा स्काइप ते कीता है और स्काइप ते जड़ा कोई भी एक्स्टा पिक्चर एडिशनल कंप्यूटर नहीं है क्योंकि असी भी अज़े पर उदों जड़ा है तो कि इसी वान वे अपनी गाल कर रहे हुं दे हो और जार है कि जड़ों सी टीवी प्रोग्राम रोजाना स्टूडियो दे विच कर दे हैं जो ओ इंट्रैक्टिव पार्ट जड़े हों मिसिंग हुं दे और दूसरा बहुत जड़ा है क्योंकि टेक्न कर पार्ट इन्वाल्व है कई वाद जड़ा पहला टाइम वेस्ट होंदा है केंटा डिट केंटा इदर सैट उदर सैट पर इदे बावजूद आसी समय दे हैं कि बिलकुल ना होन कोड़ो यह बेतर है कि असी जड़ा है इस गार नो जारी रखी जा दूसरी मौफी असी ब्रीफिंग सी ओ चली और ओदा टाइम क्योंके एक केंटा ठारा नहीं मिटते करीब सी सो उससे टाइम कैलिबर ची होना ने जड़ा उस तो बाद इन्हों चलाया और इन्दा मीन टाइम आज सानु कुछ तर्शकां दी हैं कंप्लेंट्स भी आई हैं कि जी तुसी आनौस क गाल करती हैं और हमेशा एक गाल से बार-बार एक कहना चाहूंदे हैं जा कहन दे हैं कि जदो भी तुसी किसे लोग तंतर दी गाल करते हूं को सा हिस्टा पर्लमेंट होना है है लेजिसलेशिडियर होना है लेकन इस साब दे बावजूद जवें अमरीका दे विच आज डा फिकर वाड़ी गार लेकं लिकी होप है और जिस करके जड़ के IWA ने सारे सेनेरियों तो जड़े ने ओ नराष़ी ने ओ उच स्वी ने ओ इड़ी श्रीदे होप कर देने हाला इदे इस हुपि कमजोर नुकते अमरीकन जुडिशिरी दे हवाले नाडवी के एक सुप्रीम कोट दा जज जेड़ है ओ डानल्ड टरंप ने नॉमिनेट करने हाला कन्फरमेशन लगी पूरी प्रासेस होंदी है और इते क्योंके एस वे डे बैलेंस है दोना दा जार है कोई रिपब्लिकन थिंकिंग वाड़े एक स्टीम वाड़ा जे होंदा है तो सारे दी सारी प्रासेस टिल्ट हो सकती है पर यह वी जुडिशिरी चीत होंदा जिनना के रेकर्ड है कि कई वार पामें ओवर जड़े मैजॉर्टी जे लिबरल सी उनने कुछ चीज़ें एक स्टीम लिबरल दिया देती है त हुन पारदे केस्ट जिते के आज एक बिलियन तेन सो मिलियन लोग ने और काट गिनती हैं उना दे विच मुस्लमान, इसाई, गलत, आदी वासी, सेक और बहुती जैनी थोड़े काट गिनती चैने साड़े लिए थे जदो हों अमरिका दी इवन जुडिशरी ज़ा अधरवाइस भी जदो उसी थोड़ा बहुत टिल्ट देखते हैं तो ओ विचारता रहाँच होंदे है के भी ओ कंजर्वेटिव विचारता रहाँए जहां लिबरल है कोई तरमदे मामलेच नहीं होंदे है सरकारां जो कर दी है जे नहरू तो लेके मुदी ता खुदी हिस्ट्री है जुडिशरी दी भी प्राबलम एए है उत्ते है के अल्टीमेट ली जड़ी क्योंके मेजार्टी कमिनटी है हिंदू उना दे इजाजने ते जो तो फैसले सुनाये जान दे ने उस ते मेजार्टी दी चाप हुंदी दूजे पास से काटगेंटियां दी बादकिसमती ये है के ना उना अनू अदालत चो इनसाफ मिड़ते जे और जिमें जिना नू दंगे क्या जान दा जिदो तक सिक्छा दे ना आड़ खुद नहीं हुए है बड़ा हिसा साड़ा चासी भी शामल है उसी जी मुरादाबाद चोए हैधराबाद सी लखनाओ एमदाबाद ए आम हुंदे सी शेहरांच के जी दो हुया सी समय दे से भी हिंदोगा मुस्लमाना दा टकरा है पर जदों हुण साड़े नाड़ हुए है और असी उना पर छोकर नो देखना शुरू कीता है और साड़े गा हुए है और अधायां दी मदद कर रही हुए है फिर उस सारे दो बाद की हुए हुए है तो बंदे मार जान देने जक में है प्रॉपर्टी फिर उंदा जी एक कुई मंग हुए है पंजाब चुई यह जो उसी आकाली लीडरां ने बयान कड रो जबहों है कुछ हुए जिदे जुडीशियल कमिशन बढ़ाय जाना ना एक ते मेजिस्ट्य ले इनकॉरी हुंदी है कि जी मेजिस्ट्रेट इनकॉरी कार देने एक जुडीशियल कि एवन इना काट गनतियां दे खलाफ जड़े हिंसक दोर चले उस तो बाद जड़े इवन कमिशन बढ़न दे नहें मेजिस्ट्रेटी जहां चो था निकल दा ही कुछ नहीं के विरी आइडमिस्ट्रेटिव इनक आ रहे हैं उधे जड़े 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 जड़ेशिल कमिशन भी बढ़ने उना चो भी काटिगनतिया नो इनसाफ नहीं मिड़े और एक कमिशन भी किने किने साल पहला उना अन्दी बार खुंदा है जी साल दा विचे रिपोर्ट फिर एक्स्टेंड कार देने वह जड़ा भी जुडिशल कमिशन जो हुंदा है उनू पूरा मिल रहा हुंदा है गड़ कोल देने सो कुल मुड़ा के किस अंदाज दे विच जुडिशरी और खास्ता और थे इवन जुडिशल कमिशन भी इस्तमाल कीते जान दे ने इस गाल नो डिले करण दे लगी और फाइनली पहला ता जमें वह अंग्रेजी किया जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड पहल दोना दिया रिपोर्टा भी आन दिया ने उना दे विच कुछ नहीं होंदा और जे कुछ होंदा भी है तो सरकार दोते को बाइंडिंग नहीं होंदी है कि भी उन्हान ने लागू करना है और उगालों ही रूलर जान दिया इस कांटेक्स ये लेटस्ट सी देखिया है जड़े फोना थे एकता है कि भी तुसी कुछ पिक्चर लेंगे वो वाजा आगी है कि भी होता है चंगे पर लेजड़े बिचारे आम थले लम्मे पेरे उनों गुड़ियां मार के मार रहे ने और वी पुलसी हजड़ा चीफ है और और मारो बचना जाए हुन इस सारे दे बहुत वरी फिजड़े लोग बड़े मेंती किसम दे पत्रकार हुन देने जा लखारी हुन देने वो फिर सारे नों इक थांते विकठा कर देने दस से मुड़े ले जो हुन पो पाल दे विच होया है पहली वार ने हुए जे नाई अखीरली वार होने इस दा पर छोकड किय यह हुजा एक बड़ा इन्वेस्टिगेटिव राइट अप आजीन एफ किरमानी जड़े जनलिस्ट ने लखारी ने उनना दा आर्टिकल कारवा डेली दे विच छपे और उदा उनने से लेख देता है फ्रॉम मुरादाबाद तू मेरट तू पोपाल हाउ इनकौरी कमिश जड़े ने वो इस्तमाल किते जान देने जस्टिस जनाई करन दे लेग विच उनना ने इस सारे दा जिकर कर दे है पहला जड़ा में किता है वालड़ी ने गाल इदेच किती है फिर उनने कहा भी हून इवन पौपाल दे मामले जड़ा एक एसके पांड़े जाज लाया गय आओ बलकुल हिंदू तो भी जाज है और उनने कहा कि जागर झा जा कि ठेकर ने झाल आए और यहाई पहला हाल हूए है यह फिर उनने जड़ी जड़ी कि optimism जड़ी जड़ी किती ही जड़ी hafna ज़िदेगे है फिर उननने जड़ी हिस्टरी जड़ी आफ सिर अ ने सकसेना कमिशन दी गाल की ती, एक कमिशनर बढ़े हैं सी मुरादाबाद दे विच उनीस सो असी दे विच रायट सो है, उनाने किया अभी अलाबाद हाई कोड़ ज़ज जस्टिस एमपी सकसेना वाज अपॉंटे टू प्रोब इन्टू मैसेकर विच टुक प्लेस एट ए हम होया, दो सुचरासी बंदे मारे गए ऐसी, दा रिपोर्ट सब्मिटेड इन में नाइटिन एटी त्री इंकलूड़ इंडाइक्टिड वीपी सिंग और सम अस्टिम लीडर्स वार्दा मैसेकर, उना क्या जिए कि अभी जड़ी रिपोर्ट दती गए उनीस सो त्रयासी जो दे दो शुच वीपी सेंगों नो दे मुझलम रीडरा नहीं दता गया, मोर देन थ्री एंडे हैफ टेकर लेटर जस्ट सेंपी सक्सेना कमिशन रिपोर्ट अनमरादाबाद राइट्स हैस नाट येट बिन टेबल दे उत्तर प्रदेश असेंबली, होने उनीस सो त्रया तो प्रदेशं तो मेरिट राइट्स विटकैन राइट्स काईएं प्रदेश आट रीट्ड़ आइबलना सीनाट नगा गया हम देकर में आप सांवे। court ने भी इज दखल अंदाजे की तिवाडी कमिशन ए नेली मैसेकर 1983 ए तिवाडी कमिशन canstatuted to investigate into नेली riots in which 2191 people mostly Muslims had been massacred 33 years later no political party has taken any action on it notably only three copies of the report exists ए क्योंकि नेली मैसेकर सामदे वीच होया सी, दो हजार तो ज्यादा मुस्लमान मार दते सी और इस गाल नो 83 ते 30 साल हो गए ने, इदे ते कोई जड़ा है, इस ते अगो कारवाई नहीं हुई, Commission for Anti-Sick Riots 1984, 10 commissions, some non-judicial were constituted to investigate Anti-Sick Riots of 1984, in which according to official estimates, 2,733-6 were butchered in Delhi alone. Some of the 10 commissions were constituted to lick under the relief and rehabilitation of the victims. The decimal level of rehabilitation offered to the sick victims at the negligible conviction rate vouches for the ineffectiveness of these commissions. के नवंबर 84 सिर्फ दिली दे विची ये सरकारी अंकड़े हैं मताबक 2773 सिक मारे गए और इस सब्दे बावजूद के भी 10 commissions बढ़ें और लेकन नहीं कोई कातलानों सजावा मेरी हैं, और even rehabilitation नहाँ थले जड़े सिक पीड़त ने, उननों भी इनसाफ नहीं दता गया, माथ माथर कमिशन, कानपुर riots in 1992, ए उननी सो बानवेच कानपुर जड़े कतले आम होया होदेते माथर कमिशन बढ़े हैं, दा माथर कमिशन इन्वेस्टिगेटर दा किलिंग ओफ 254 पीपल, mostly Muslims in कानपुर in 1992, in 1998, the Home Department received दा माथर कमिशन रपोर्ट, which had indicted many IAS and IPS officers, along with public officer holder, public office holders, so far no action has been taken against people in the report, ए एक पास है, उननी सो बानवेच बाबरी मसीत राज़त थी, दुझे पास से पारत पारदे विच खासत और ते यूपीज क्योंकि कलियांड सिंग चीफ मिनिस्टर से बीजे पीदा है, दोस्त चरवंजा बंदे कले कान पुर दे विच्ची मारे गया सी और उननी सो ठानवे चुदी रिपोर्ट रिलीज हुई है, मातर कमिशन दी, लेकन और उदे जाई है, साई पीज क्योंकि सारे सरकार दे अदकारी रडे हुंदे ने, फिर लिबरहन कमिशन बाबरी मॉस्क डेमोलिशन नाइटी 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 टू, लिबरहन कमिशन इस बस्कोंसिते बर प्रमनी स्कुदी ने समय पित दिर शुचि नाइटीचिट रिलिनने लेकन ऐदेवरी मॉस्क ग्रहन कमिशन इन प्रॉ voter हुदी बाब्रइ मॉस्क डेमोला, ऑ्रादी मॉस्क बाबरी मॉस्कार पीर है आटल-Bihari वाजपे हैंधि खल्य मॉस्स कुझ ए RSS as the chief architect of the मुच्सित demolition, far from being held accountable, these individuals and RSS continue to enjoy political leverage for the decade since submission of the report. उनीसो बानवेश च्छे दिसंबर नो बाबरी मसीट टाई और जड़ा ए लिवरहन कमिशन बढ़े हैं, उन्हें समेत उदे चटल बहरी वाजपाई, अडवानी और RSS नी सारी लीडरिशिप मुर्लीम नो सारे ही दोशी सी, कमिशन ने दोशी ठहराया, लेकर ने बाबरी मसीट टाई तो बाद पुलिटिकल पावरे नो मेड़ी है, हुने इस गार नो बनवें तो तसी देख लो, के चवी साल हो गए ने, वाजपाई वैसे जड़ा हो मर रहे है, उदे नार ऐलजाइमर दे नार बाकी जड़े ने, अडवानी पुलिटिकल विल्डरनेस पे इदता है मुर्दी ने, और उस तो बाद, बाबरी मसीट बाद, दो हजार दोश मुर्दी ने जो कीता है, गुजरात चो सब्दे सामने, श्री कृष रहे हो मुंभाई रही हॉरे है, गॉर म रहे है पुलिटी ने, टार चृष जोتي को किनवार्या सब और बाद, दो है को गीज़ात पार एदु ने, हुजराइमर बाद, उस जिड़ काहिध है, इस जड़ा श्री कृष जज्डा है ने जोपीध मेंशे को बाद, वाद ज्यर उदे ते कुई कारवाई नी हुई निमेश मिश्रा कमिशन अरेस्ट अफ मुस्लिम मैं इन यूपी 2007 के आरडी निमेश कमिशन कांस्टुटर तो इन्वेस्टिगेद इन अरेस्ट अफ खालिद मुजाहिद और तारिक उस्मानी वर अक्यूस्ट इन 2007 कोट ब्लास इन सरक्मस्टांसे और तारिक आस में स्टिल बिहाइंड बार्स के आद वहां दी अरेस्ट नो लेके रिपोर्ट होई उखलाफ सी के वही गलत तरीके नल होया है एक उनू अंदर राके मारता दूजा जेल दे पिछे है तो एता इनने बड़े मुख मुख ले लेकन असी इस द गर्स देखो पारदी हैं जेल अंदर रिकार्ड देखो था जिनने नो मैं नाल है पंजाब परसेंट तो ज्यादा हाना इनना सारे अबादी शायद पैंतिक परसेंट जा चारी परसेंट ते नेड़े होई लेकन आलमोस सट तो सतर परसेंट के दी जड़े ने ओं मुस्लमा परसेंट ने इसलाई बिनाने ने कि भी इनो जस्टिस नो डिले किता जाए पर दूसरे पास से जड़ा कॉमन बंदा भी है जैसी उन पारद ए महान पारदा देखी है और यह ना दिया है एक तिन सीरीज दे विच लेक चाल रहे है कि भी वेटिंग फॉर जस्टिस टॉंट केसिस पेंडिंग इन कोर्ट फॉर थाउजन फाइव हंड़ बेंचिस एम्टी इस विड़े स्ताई मिलियां ना मतलब है कि दो करोड सतर लक केस जड़े ने पारदियां दालतां दे विच पेंडिंग पहने और जड़े पंतारी सो दे खरीब जजज जानियां वे कैंसिस ख जानी हैं सरकार ने ठारां के भी मनने बाकी क्या चेंज करो आज तीमेन ख़बर सी सुप्रीम कोर्ट दे खुली जी हमने क्या भी नहीं इस सारे तुसी अपरूव करो जो एता सुप्रीम कोर्ट दे असी लेवल ते गयल कर दें और इस आर्टिकल चिक जड़ा कलासी केस बाबे ते तरस भी आया है कि भी इदे चाहिए कि इन टूथाजन फॉर्टीन दा डेली हाई कोर्ट ग्रांटे डाइवोर्स तो एन एटी फाइव एर ओल्ड मैन आफ्टर ए लीगल बैटल स्पैनिंग थर्टी तू यर्स डैट रूइन आल होपस अफ रिजूमिंग ए मैर इनकार दती जी इस इन उनफर्चुनेट केस वेर दा पार्टी वैस्पेंट मोर दन हाफ देर मैरिड लाइव इन दे आले जावता कोर्ट उन तो ही देख लो भी ए जस्टिस उत्व निकल दे हाई कोर्ट एड सैड एक्स्पैसिंग एंगिश ओवर दा स्लो प्रॉसस अफ बट इनस्टेड ऑफ बिंग एन एक्सेप्शन दिस केस इस पार्ट अफ ए लार्जर मैलेस अफेक्टिंग दा इंडियन जुडिशल सिस्टम उनने क्या जी ये ओवर ओल पार दे जुडिशल सिस्टम दा एक केस है इदा दा बहुत कुश है डिले इंडिस्पोजल अफ केस not only creates disillusionment amongst the litigants but also undermines the capability of the system to impart justice in an efficient effective manner former supreme court judge B.N. अगरवाल had said. उनने क्या अगरवाल ने क्या जी ये ता इक जदो डिले हुंदा है केस इदा मतलब है के तो अड़ा जड़ा सिस्टम है जने जस्टिस देने उस्ते उत्ते भी तबान दा है all times delay in justice delivery can have serious consequences as has been witnessed in the case of minor rape victim from Braylee who gave birth to an unwanted child after being denied permission to abort her fetus. उनके से बच्ची दे नाड़ जड़ा जबर जड़ा हुए है उन्हें कोट मूव कीता है कि मैं ए जड़ा मेरी कुखच बच्चा आया इस जबर जड़ा नाड़े नो मैं बाट करना चाहना है अदालत तो बैठी रही हो तो कोई आया है नहीं फैसला और उन्हें बच्चे नो जनम दता है और क्यों जाए साइकलोजिकल ट्रामा हुए गया भी जड़ों कोई इस किसम दी हिंसक लाइन दा शकार भी भी हुंदी है फिर उस नाजाएज तरीके नाड़ उन्हें दर ना मेंटल टॉर्चर है फिर उन्हों बच्चा बच्ची जड़ा है उन्हें नाड इंडियन जुडिश्री स्टरगलिंग टु कलियर ए हूज बैकलॉग इडिज अफन एवरेज थ्री पर्संजार इन्वार ने केस देर आर अट लीस्ट नाइन्टी मिलियन पीपल वेटिंग फॉर जस्टिस उन्हें क्या कि ए किसे वी केस ते विच जे तिन बंदे कोई इन कही हैं जो ज्यादा भी होने के पर उनने क्या भी दा मतलब है कि नौ करोड लोक जड़े ने ओ डीक जब एठे ने के कदों जड़े है ओ इनसाफ मिले गए क्यों जड़े बिचारे आम अदालता हैं जो तक के कहां दे ने जिवाज पेंदी है फर जो तक को कान दे ने काई दे जी होनो जाज साब लांचले चले गए अगली त्री एग मीने दो मीने बाद बाद ती ओ फिर आया है किई ता सारी उमर जोनों सुर्जीत पातर ने किते किया सी कि बैए जस्टिस की मेंना है कि बंदे डीक दे डीक दे बंदे बिर्क हो गए रुक बढ़ गए रुक साल बाद भी दुसी दे अज़े भी होन सी जी जिगदीश टाइटलर ने उदा एक केस बंद कर दे ओ खोल दे ओ सजन जे इस किसम दे और्गिनाइजड कार ने ही तो बाद जिदे पच्छती मिलियन से कौम जड़ी है उनने इना दा नकर गड़ाया है सारे पास से यह उना ही नहीं है ता आम आदमी जड़ा है बचा रहा है उस दे रही किते है फिर उनने कहा कि आफिशल फिगर शो देट सुप्रीम कोर्ट इस शॉर्ट फाइव जजज़े टुटिवर हाई कोर्ट हैव फॉर हैंडर सिक्टी फॉर वेकेंड जज़े इस पोस एंड फॉर थाज़ एक सो च्छाट जड़िया ने सबार्डिनेट कोर्ट से विच ने और अजे इस महीने दो जज़ सुप्रीम कोर्ट ते हो रिटायर होने ने और एज़ड़ा है अपॉंटमेंट आफ सुप्रीम कोर्ट इंड हाई कोर्ट सा ड़न बाई कोलीजियम अफ ता टॉप कोर्ट पर judges in the subordinate courts are appointed by the state high court भी उपर ले ता सरकार ने रुके होई ने सेंटर ने पर जड़े छोटियां दालता है जड़े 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 वो हाई कोट ने करने ने ज़े हाई कोट जब ऐसी के है के भी चार सो चौट विकैंसिस के लिए हाई कोट से विचने दा स्टेंड़ बिएन दा गरमेंट अड़े अड़े कोट जड़े ता कोट जज़े उनने क्या ज़े ठीक है सुप्रीम कोट नहीं गोरमेंट कार रहा ही हुद ले ओ जोधोशी है पर ये हाई कोर्ट्स ने स्बार्डिनेट कोर्ट्स अपॉंट्मेंट करने फिर ओवी दोशी ने सो कुल मड़ा के इस हमाम दे विच सारे नंगे ने और इस सिस्टम चो माइनौर्टी जे नाड़ता जो होई रहा होता पुल जान के कदे ए मैजॉरिटी इंडियन स्टेट चो उना दे लए जस्टिस होगा है पर इस मुलक जोई जड़ा कॉमन इंसान है बाकी जड़े ने जनानों उनाने करने जे इंद्रा गांदी नों सजा याफ़ता कीता है बियांसिंग सत्वांसिंग पांच साल बाद हैं का पुल पाट है पर बतीस साल बाद सिखा लए नहीं और जन्यासिंग उगनाये ने सो काल्ड राइट्स मुरादाबाद तो शुरू हो के और लखनाव होए मुरादाबाद होए मुंबाई होए युद्या होए गुजरात होए और पौपालदा साड़े अकां समने आए कि जा तुसान एसना बने रना मिल्दे आट इस शुर्ट पेक